सो व्हाट्सअप गाइज, उस टाइप की फ़ोटो को एडिट करने के लिए सबसे पहले आप लोग को lightroom ऐप को ओपन करना होगा। और जैसे ही आप लोग इस वाले ऐप को ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने कुछ इस टाइप के इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले आप लोग प्लस के आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। कर लेने के बाद अपनी गैलरी से अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट कीजिएगा जिसे आप लोग को एडिट करना है। और कर लेने के बाद ऐड वाले आइकन पे क्लिक करके फ़ोटो को lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लीजिएगा। और गाइज इसी फोटो को हम लोग एडिट करेंगे और आपका भाई इतना आसान तरीका बताएगा जो कि पूरे यूट्यूब पे आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा और वीडियो के एंड में जस्ट वन क्लिक में भी आपका भाई फोटो को एडिट करना सिखा देगा। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले वाले स्टेप के अंदर साइड में हम लोग एडिट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। Then यहाँ पे आप लोग के सामने बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे ना, यहाँ पे डिटेल्स के आइकन पे एक बारी ऐसे टैप करेंगे। टैप कर लेने के बाद इसकी शार्पनिंग वाले में आना होगा और इसकी अमाउंट को इंक्रीज करके प्लस साइड में 28% करना होगा। मास्किंग की वैल्यू प्लस साइड में 46% करना होगा और इसकी नॉइज वाले ऑप्शंस पे चले जाइएगा। और जाने के बाद इसकी नॉइस रिडक्शन की वैल्यू प्लस साइड में आप लोग 23% कर लीजिएगा। और आपका भाई जो भी सेटिंग बता रहा है उसे आप लोग अच्छी तरीके से कीजिएगा, तभी आप फोटो को एडिट कर पाएंगे। Then यहाँ से नॉइस रिडक्शन में आके इसकी नॉइस रिडक्शन की वैल्यू इंक्रीज करके प्लस साइड में 28%, स्मूथनेस को 100% कर दीजिएगा। और ये सारी सेटिंग आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आप लोग का पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही आसान था हम लोग का पहला स्टेप, लेकिन अगर आप दूसरे स्टेप को नहीं देखते हैं तो कभी आप फोटो को एडिट नहीं कर पाएंगे। तो दूसरे स्टेप को आप लोग बहुत ही ध्यान से देखिएगा। तो सिंपल से उसके लिए स्क्रॉल करके ऊपर आइएगा और इसकी लाइट वाले आइकन पे एक बारी ऐसे टैप कीजिएगा। कर लेने के बाद कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस साइड में 32% कीजिएगा। हाईलाइट की वैल्यू भी डिक्रीज करके माइनस साइड में बारह बासठ परसेंट और इसकी शैडो की वैल्यू प्लस साइड में 26% और इसकी ब्लैक्स की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस सत्रह कर लीजिएगा। Then इतना सारा काम आप लोग जैसे ही कीजिएगा तो आप लोग का दूसरा वाला भाई स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। और आपका भाई एक एक स्टेप बहुत ही सिंपल तरीके से बताएगा, तो वीडियो में बने रहिएगा और वीडियो के एंड में जस्ट वन क्लिक में भी आपका भाई फोटो को एडिट करना सिखा देगा। तो सिंपल से तीसरे वाले स्टेप के अंदर कलर्स के आइकन पे आएंगे और यहाँ पे कुछ इस टाइप के इंटरफेस आप लोग के सामने देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले इसकी टिंट की वैल्यू डिक्रीज करके माइनस साइड में 12% कीजिएगा। टेम्प की वैल्यू प्लस साइड में 10% और वाइब्रेंस की वैल्यू प्लस साइड में 10% कर लीजिएगा। Then इतना सारा काम कर लेने के बाद ऊपर साइड में कोने में मिक्स टूल के आइकन पे आप लोग क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप लोग के सामने बहुत सारे कलर्स नजर आएंगे और इन्हीं कलर का यूज करके आपका भाई टोन को क्रिएट करना बताने वाला है। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ से क्या कीजिएगा, ब्लू कलर को लेके इसकी सेचुएशन की वैल्यू माइनस हंड्रेड कर दीजिएगा। इक्वा ब्लू कलर को लेके इसकी भी सेचुएशन की वैल्यू माइनस हंड्रेड कर दीजिएगा। ग्रीन कलर को लेके इसकी भी सेचुएशन की वैल्यू माइनस हंड्रेड कर दीजिएगा। येलो कलर को लेके इसकी भी सेचुएशन की वैल्यू माइनस हंड्रेड कर दीजिएगा। और सिंपल से ऑरेंज कलर को लेके इसकी सेचुएशन की वैल्यू माइनस साइड में बीस परसेंट, लूमिनेंस की वैल्यू क्या कीजिएगा प्लस साइड में चौदह परसेंट और यहाँ से रेड कलर को लेके इसकी ह्यू की वैल्यू प्लस साइड में आठ परसेंट करके और सिंपल से आप लोग डन क्लिक कर दीजिएगा। इतना सारा काम कर लेने के बाद आपकी पूरी फोटो कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगी। और फोटो के अंदर कलर ग्रेडिंग कैसे किया जाता है आगे आपका भाई बताने वाला है, तो वहाँ पे आप लोग वीडियो को अच्छे तरीके से देखिएगा। तो सबसे पहले मिक्स टूल के बगल में ग्रेडिंग के आइकन पे आप लोग टाइप कीजिएगा। स्क्रॉल करके नीचे आके इसकी ब्लेंडिंग की वैल्यू प्लस साइड में यहाँ पे क्या कीजिएगा अस्सी परसेंट कीजिएगा। बैलेंस को इंक्रीज करके प्लस साइड में चौवालीस परसेंट करके ऊपर आके हाईलाइट वाले सेक्शन में आ जाइएगा। और आने के बाद आप अपनी फिंगर से पकड़ के ऐसे घसीट के ना थोड़ा सा आप लोग ब्लू साइड में कर दीजिएगा। कुछ इस टाइप से कर लेने के बाद इसकी ह्यू की वैल्यू दो सौ चौबीस रखिएगा, सिचुएशन को चौवालीस और ऊपर आके आप लोग डन क्लिक कर दीजिएगा। Then इतना सारा काम कर लेने के बाद आप लोग का तीन स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। तो फोटो को फुल एचडी में कन्वर्ट करने के लिए सिंपल से स्क्रॉल करके ऊपर आके इफेक्ट के आइकन पे टैप करके टेक्सचर की वैल्यू प्लस साइड में आप लोग बारह परसेंट, क्लियरिटी की वैल्यू प्लस साइड में छः परसेंट, डीआइस की वैल्यू प्लस साइड में बारह परसेंट करके सिंपल से विग्नेट वाले में आइएगा और इसकी अमाउंट की वैल्यू कम करके माइनस साइड में बयालीस परसेंट और क्या कीजिएगा इसकी जो है ना मिड पॉइंट की वैल्यू माइनस प्लस साइड में चालीस परसेंट कर लीजिएगा। और इतना सारा काम कर लेने के बाद ऑल टू ऑल आपकी पूरी फोटो एडिट होके आ जाएगी, जो देखने में काफ़ी औसम एंड फारसी दिख रही है। और मैंने इस फोटो का जो प्रीसेट होता है ना वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, तो वहाँ से प्रीसेट को डाउनलोड करके जस्ट वन क्लिक में आप फोटो को एडिट कर सकते हैं। और इसको सेव करने के लिए शेयर के आइकन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस से कर दीजिएगा।